आपका टाइम के बारे में बताएंगे समय के बारे में सिखेंगे कि जैसे कि आपको टाइम देखना आप कैसे को लोग में टाइम देख सकते हैं आपको इसके जो रूल्स होता है उनके बारे में बताएंगे आपको मीली माइक्रो नैनो और पिको सिखेंड के बारे में बताएंगे और किस्ट्रान हम आपको इसमें सिल्वर प्लेटिनम गोल्डन निके बारे में बेद समझाएंगे और हम आपको इसमें और लीपिया क्या होता है लेपिया क्या होता है अधिक वर्स वह जो प्रत्वी है वह एक दिगरी घूमने के लिए कितना समय लेती है। यह भी हम आपको इसमें समझाने वाले हैं रेलवेट टार मि बिल्क को कैसे आवनें वाले हैं कोई बी अगर नौनीस पाना चाहते हैनं टाइम संबती तो उन सब के लिए यह वीडियो के लिए भी exactly कोई जीड़ए करना चाहता है तो समय की बात करते हैं तो समय काहँ से start होता है अगर हम नौरमलुए देखे समध देखने के लिए हम किसी भी कलोग का प्रियोग करते हैं जैसे वाल कलोगशों दिवार पर लगी राते हैं हम उनका प्रियोग करते हैं उसमें समध देखता है या पिरInd clerk का यूज़ करते हैं आप में गड़ी बंदी रहती हैं उनसे समझ देखते हैं तो इस प्रेंट पहले हम गड़ी के बारे में यह बात करते हैं तो हम यहाप एक गड़ी ड्रा कर लेते हैं है जी है यह 12 है यह 6 है यह 3 है यह 9 है वन है और 2 फोर फाइव सेविन एट टैन अलेविट तो इस फ्रेंट जो भी गड़ी देखते हैं आप इस फरकार की देख सकता है घड़ी का सेफ कैसा है वह घड़ी वाले पर ने बरकता है वह घड़ी का सेफ कैसे बनाएगा यह उन्हें किस इंसाल को कैसी घड़ी पसंदा जब भी हम गड़ी देखते हैं तो उसमें इस तरह के 12 से 1212345678910 अलेविश्या एस से सुनों होता है ना तो यह 12 नंबर होते हैं तो इस नंबर से और दूसरे नंबर तक जो भी गैप है यह पांच बागों वे डिवाइडीड होता है इस तरह ही सभी पांच बागों वे डिवाइडीड होता है और जो एक एक बाग एक लाइज से दूसरे बीच नंबर तक जो भी गैप है वह उससे हमें एक मिनट कहता है वन मिनट क्या कहते हैं जी वन मिनट तो इस तरह से वन तक जो डिस्टेंस है वह पांच बागों वे डिवाइडीड है और उसे हम फाइव मिनट को लेगे हैं इसी परकार सारे पांच-पांच में करवाट होता है ठीक है जी अब हमारी जो क्लोग होती है वो टू हैंड रखती है दो दो सुईयां होती है एक बड़े वाली सुई होती है एक छोटे वाली होती है एक लोंग हैंड एक सोट हैंड और के देखिए लोंग हैंड यहनि छोटी सुईय यह लंग हैंड यहनि बड़ीवालीसियह और एक सोट Grant यहनि के छोटी सुईय एक बड़े वाली सुईय को हम नमबर से टच करते हैं वे यह आपका लोंग हैंड यह बड़ी स्मिघ होती है लोग हैंड होता है हमेशा हमें मिन्यट बताती है तंस मिनट तो बढ़े वाली क्वाली सुन्हें के बताएगी वहाना न बताएगी ba बढ़े हमें एक आवर बता रही और एक हमें मिनट बता रही तो इस्टुडेंट जो छोटे वाली सुई है वो हमें आवर्स बता रही है थ्री पर है आप देख सकते हैं और जो बड़े वाली है वह वान ओ टू के बीच है बिल्कुल ट्वेल पर हैं है ना तो अगर कोई भी स सबस्क्राइब की तो पूरे बज़ते हैं थ्री ओक लोग फोर ओक लोग सेविन ओक लोग नाइन ओक लोग टैन ओक लोग है ना तो अगर हमारी बड़े वाली सुई जो मिनट बता रही है अगर वो ट्वेल पर है तो पूरे ही बज़ेंगे ठीक है जी तो इस तरह हम समय को देख सकते हैं तो हमें पताशल का भाई सबसे पहला हमें क्या देखना देखिए अगर बड़े वाली सुई हमारी फाइप है तो क्या होगा फाइब मिन्ट अगर टूप है तो टैन तो इस तो यह टैन और फाइब आये कैसे तो अगर हम बड़ वाली जो सुई है वो जिस नंबर पे भी होगी अगर उसे हम फाइब सा मल्टिप्लाइब कर दें तो उतनी ही मिनाट होगी ठीक है देखिए अगर बड़े वाली सुई है आपकी थ्री पह है तो थ्री मल्टिप्लाइब 5 इस गटू 50 अगर 4 पह है तो 4 मल्टिप्लाइब 5 तो इसी परकार आप जिस पर भी जिस नंबर पर आपकी बड़े बिग हैंड होता है उससे आप खाइब से मिल्टिप्लाइब कर दीजिए उतनी ही मिनाट होगी ठीक है अगर मान लीजे आपकी इस बड़े वाली सुई है इहाँ पर तो यह होगे तो कर सकता है जो भी आपके लाइन cancel कर 17 तो आप जाते हैं 3 बज़ बीस मिन drinks विगी है नो इस परका तो यहां पे किते ही हो जाएगी तो इस तरह नाई जा तो आप इस तरह देख सकते हैं आपको शिर्फ क्या करना होता है सिरप आवर वाली सुई देखनी हैं आपको वह कौन से नंबर पर है और आपको बता देना है कि इतने बार का पता चेही गया आप कैसे में काउंट करता हैं आप मांन लीजें आपकी सुई तो कितने कितने होगे बाइस मिनट होगी क्योंकि बड़े वाली आपकी 22 पर है तो इस परकार आप टाइम देख सकते हैं और बता सकते हैं कि म香港 देखने का जो सिस्टम होता है जो समय होता है वह क argues ख़रो उब हुआ है मृइद कजम होता है है कि समय छोटा होता है हुआ जो सेटी सेकिन होती Peng Fvs F-E-M-I Femisecond S-E-C-O-N-D Femisecond इससे बड़ी होती है Pico P-I-C-O Pico-second ओके सर्थ और इससे बड़ी होती है Micro Microsecond और Microsecond से बड़ी होती है Millie Millie second Ashton and Millie second से बड़ी होती है Second ठीक है जी तो जैसे यह होती है तो यह one upon thousand होती है Student email sum में 330 add होती होती है यह इतनी होगी तो इसमें भी One upon 330 add होती होती हुई चली जाएंगी One upon तो इस तरह इनके जो प्यमाने होती है यह बंते हो चली जाता है One upon One upon One upon thousand से शुरू होती है तो यह हमारी से जिएंड हो गई तो जो 60 से जिएंड होती है वे मिलका जब 60 से जिएंड एक मिलती है तो वे one minute तयार करती है मिलका वान मिनट बनती है और जी सिक्स्टी मिनट जब मिल जाती है तो वे वन आवर तेजार करती है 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 तो सिक्स्टी मिनट बनाएंगी और जब सिक्स्टी मिनट मिलेगी तो वन आवन अवंघेंगी और जब 24 आवर만 मिलेगी तो शार मिलेंगी तो वान डेे बनाएंगे कः से बनाएंगा जी अब یہ यहां उनडे के तो सेवर यह व exactamente साथ मिलेंगे तो वन भीग बनाएंगे तो यह बनाएंगे और किस्ट्राइट अब जब फौर वीग एक साथ मिलेंगे तो क्या बनाएंगे तो वन मंत बनाएंगे और जब फिप्टी टू वीग मिलेंगे तो क्या बनाएंगे वन इयर बनाएंगे और जब फिप्टीन डेज एक साथ मिलेंगे तो फौर्थ नाइट बनाएंगे फौर्थ नाइट का मतलब क्या होता है जी फौर्थ नाइट को कहता है पंद्रा दी इसे अगर इंदी में देखा जो तो अब इससे पकवाड़ा भी कहता है होता है करसन बक्स होता है एक सुखल पक्स होता है जिससे हमारा मिलकर महिना बनता है तो एक मिलने में दो ने मिलने में अगर देखा जाएं तो जegप ठाटी डेये एक साथ मिलेंगे तो वन मंथ बनाएगे तो जब टाटी डेज एक साथ में जाएंगे तो वही वन मंथ बनाते हैं और जब 365 डेज एक साथ मिलेंगे तो भी क्या बनाएंगे वन एयर ठीक है जी वन एयर बनाएंगे और जब 12 मंथ एक साथ मिलेंगे जब 12 मंथ एक साथ मिलेंगे तो क्या बनाएंगे वन एयर बनाएंगे कभी कभी कुछ इस्टूजेंटों को स्टूजेंट इस कंफूजन में रहता है कि अगर वह लिखा हुआ है कि वन मंथ इस गल टूब या जान चांट उन चांट इस वाल मंथ एक वाल टू डेज तो यह रहता है जहां क्या लिखें जो सिद्य साथे बच्चे होता है मैं तो ऐसे लिख लेते हैं लेकिन जो कुछ उस्यार से होता है वें करिफ्यूज हो दाते हैं जो ज़्यादा एक्स्ट्रस मजता है अबना आपको भी सोचते हैं कि जनवरी में 31 डेज होता है तो हम यह 31 क्यों नहीं लिख सकते हैं कुछ सोचता है कि फरवरी में 28 दिन होता है तो हम यह 28 क्यों नहीं लिख सकते हैं यह 29 होता है 29 क्यों नहीं लिख सकते हैं तो कभी-कभी कुछ कर फ्यूजन में इसे गलत करते हैं त तो आज हम आपका confusion दूर कर देते हैं अगर आपको ये पूच्छा जा रहा है कि वही एक महीने में कितने days होते हैं वन मुंत में कितने दिन होते हैं तो आप हमेशा 30 ही लिखें क्या लिखें? 30 ये common है अगर आपसे ये पूच्छा जा रहा है कि वह जिन्वरी में कितने days हैं तो आप 30 तब आप सोचें कि आपको उसमें क्या लिखना? 30 लिखें या 31 लिखें तो आप उसमें 31 लिखेंगे अगर आपसे किसी भी मंद का नाम लेके कहा जा रहा है तो आप तब सोचें कि वह इसमें क्या आएगा अगर अगर आपसे कि फरवरी में कितने days होता है तो आप तब सोचें कि उसमें आपको 29 लिखना है 28 लिखना है कि वह फरवरी लिखेंगे या फिर ओडिनरी या रहे है ना? तो आप तब सोचें तो आपको ये करफर्ण होगा होगा कि एक मेहने में आप हमेशा 30 days ही लिखेंगे कि अब देखें कि वन कि वन लीप इयर इस गुंटू 366 डेज एक लीप इयर में लीप इयर को मतलब होता है अधिक वर्स है ना? एक अधिक वर्स में 366 डेज होते हैं है ना? तो इस्टुडेंट आपको कर फ्यूजन होगा भई ये कहां से आई 366 डेज है? आपको पता होना चाहिए कैसा है? हान? तो East structured जो हमारी प्रत्वी होतی है महालिजी ये सन है और यह हमारी प्रत्वी है इसें से महालई जेआ प्रोटेशन करती है अपनी अपनी दूरी पर मालिजे इसकी दूरी है तो इस पर यह ऐसे गूंती है जब यह ऐसे गूंती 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 सूरज के चार और ऐसे चक्कर लगाती है तो उससे हमारे दीत में बनती है सीजन बनती है जैसे सर्दी गर्मी बरसाथ इस तरह बनती है और जो प्रत्वी होती है वो सूरज के परिकर्मा करने के लिए तो इन सब करने के लिए तो पूरा नहीं ले लिए तो पॉरा नहीं ले लिए तो पांच गंटे यह तारिसमेट यह जाते हैं न तो इन सब को करने के लिए है ना तो फर्वरी में यह सब एक दिन के करीम हो जाती है तो इन्हें एड़्जस्ट करने के लिए अधिक वर्स अनके लिए पिया का निर्माण किया गया है वैसा है इसकी कुछ धान्मिक मानने अताई भी है है अधिक वर्स के लिए जैसे कि भई एक राजा थे कौन थे घ अधियार साल है झूछ एना तो इन्हें इस तरह की बत किती ना दिन में मरू ना रात में मरू ना मरू ऐ से भी मेन ने म्रू कि उसने सारे वरदान ले रख ए तो बगवान भी इसमय उसे मारने की लिए एक ने मंद की रचना की ती जिसका नाम है जिसे हम कहते हैं लोद का मीना वह जा जाता हैं तो इस तरह एक मीना अधिक आता ए उस में उस साल में तो उसे लोंद का मीन्ह कहते हैं जिसे हम इंगलिस में लीपियर बोलते हैं तो तो उसे मारने के लिए तो बग्मान ने एक नए मीन्हें रचना की थी और उसे इस परकार उस में मार दिया था यह वह लीपियर के नौम से परसीद है कि यहनिके अधिक वर्स तो इस्टोड़न तो इसमें जो फर्वर्वरी होते हैं अगर हम इसे मैट की तरीके से देखें तो जो लीपियर होता आ उसमें वो चार साल बाद आता है कोई भी अधिक वर्ष चार साल बाद आएगा है ना जब वो चार साल बाद आएगा जी तो उसमें एक दिन फालतू होगा यानिके उसमें जो भी लीपियर होगा उसमें जो फरवरी होगी वो 29 दिन्स की होगी फरवरी 29 की होगी लीपियर में और जो लीपियर आएगा वो चार साल बात आएगा आप कैसे पैचानेगे कि भाई यह लीपियर है यह ना बताओ तो अगर आप किसी भी किसी भी सर्ण को अगर फोर से डिवाइड कर दें अगर आप किसी भी जो आपका संद चल रहा है उसे पोर से डिवाइड कर दें है ना तो आप अगर वो पूरा पूरा डिवाइड हो जाता है तो लीपियर है फोर से डिवाइड करने के बाद अगर वो पूरा डिवाइड नहीं होता उसमें र अगर पूरा हो जाता है तो हर्वरी 29 डेस की है ठीक आजी तो इस तरह आपको पता से लिगा अगर आप इसे पूरे को डिवाइड नहीं कर सकते तो थोड़ा अड़ लगता है तो आप इसकी की disability का प्रियोग करें करों कीजिबीस की अगर किसी बीजिट के वन साट नंस को फोर से डिवाइड कर दिया जाए ना तो पूरी समझा फोर्स डिवाइड हो जाती है तो अगर वन साट टैन्स पर क्या है यह है दो नमबर 22 अगर फोरस डिवाइड हो रहा तो इसमें यह लीप कि आपको और देख सकते हैं कि भई वह लिप यह नहीं है तो अगर आपको बता चल का लीप यह कैसे बना आपका है ना जी यह भी पता चलगा आप लीपियर कैसे निकल लेंगे तो तो इस्टुएंट यह आपको इतनों किलियर होगा अब आगे जीटे हैं तो वाल लीपियर इसकल टो 365 देज होता है न जी अग टैनियर अगर टैनियर मिल जाए एक साथ टैनियर मिलकर वन सेंचुरी बनाते हैं तो टैनियर इस गटू वन सेंचुरी यह लिए दस साल मेकर एक सतावदी बनाते हैं आपनाते हैं एक सतावदी आनियर इंची टो टैनियर मिलकर जाए वन एरा एक यूग बनाते हैं है और जी 25 एयर 25 एयर मिलके क्या बनाएंगे सिर्वर जुबली सिर्वर जुबली बनाएंगे और जी 50 एयर मिलके क्या बनाएंगे गोल्डन जुबली और 75 एयर मिलके क्या बनाएंगे प्लेटी नम जुबली तो इस्ट्रेंट जोए फॉर्टनाइट होती है इसे हम पक्स भी बोलते हैं एक मीज़न दोपक्स होता है अभी आपको बताता था तो इससे ये भी बोलते हैं और जो हमारी हम अभी प्रस्वी की बात कर रहे तें जो प्रस्वी प्रस्वी में उसक्रार्ओं फोर मिन्ट में वन डिग्री राउंड लेती है एक मिनिट में चार मिनिट में वन डिग्री राउंड घूमती है तो इस्टुनेंट यह जो फॉर्मूले हैं यह आपके याद होने चाहिए आपको सेकिंड से लेकर और लीप यह तक के सभी फॉर्मूले याद होने ही चाहिए ठीक है जी तो हम बात करेंगे टाइम की समय की तो इस्टुनेंट अब हम समय पर आ जाते हैं बापसी तो अब हमारे हम इसे कैसे लिखेंगे मान लिज्जा हमारे त्रियों कलोक हो रहती है ना यह हमारे त्रियों कलोक के तो मैं लेकिने त्रियों कलोक सी ऐल ओ सी के कलोक ठीक है तो हम इसे इस तरह लिखेंगे त्रियों कलोक है ना अगर मान लीजे आपको तो यह बज़रा ना तीन बज़के तस मिनट हो लिए तो टूप एटूप आजा टैन भई पड़े वाली जो एंड है वो टूप एट तो तो कितने बज़कर थिरी पर हैं तो थिरी बज़कर हो लिए तो अगर हम इसे इंग्रिजी में बता रहा है तो देखो एक चीज़ों की है पास्ट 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 अगर हम समय की बात करें तो समय में जो इसका आर्थ हो लगाया जाता है वो लगाया जाता है बज़कर पास्ट इस बज़कर ठीक है जी पास्ट मने बज़कर अर्ए होता है टू टी ओ टू तू मने बज़ने में बज़ने में पास्ट मने बज़कर अर्टू मने बज़ने में हम सिर्फ मैंत की बात कर रहे हैं पास्ट टू के लिए हम ग्रामर की बात नहीं तो वही इस बात को याद रखे पास्ट मने बज़कर होता है तो अब हम सबसे पहले मिनट लिखते हैं जब हम टाइम लिखने की बात करते हैं तो सबसे पहले मिनट लिखते हैं तो कितने मिनट होड़ी वाई टैन मिनट होड़ी हमारी पास तो यहां लिखेंगा 10 मिनट फिर लिखेने पास्ट यानिके अरजी कितने अरे थी तो हम ऐसे टेम लिखेंगे तैन मिनट पास्ट थी यानिके तीन बज़कर दस मिनट समझ गया आप लोग तो तीन बज़कर दस मिनट अगर इस्टुनेंट मान लीज़े यह हमारा बड़ा बीग एंड है यह हमारा बीग एंड है और यह यह हमारा बज़ा लोग लिए और कितनी मिनट हो यह तो नो बज़के 50 मिन रही तो नो बज़कर पंदरा मिनट हो लिए तो मैसे कैसे लिखे 9 बज़कर पंदरा मिनट को कैसे लिखेंगे तो हम क्या लिखेंगे इस्टुरेंट 15 मिनाट पास्ट नॉइन ऐसे लिखेंगे यह हमने इंग्लीज में लिख दिया देखिए इस्टुरेंट अगर कहला है आप से कोई कह रहा है सबस्वानों बज़ रहे हैं तो आप कैसे लिखेंगे सबस्वान सबस्वा का मतलब होता है क्वार्ण क्या मतल इस ए व्र यो यो ए ऑर टी ए आर और च्वार्ण सबस्वानिगे वन पॉल एक वैंडू यग चोथा हैं ब किसका ook पर दखलिकए का बांव नगे जोकी तो वहाइट से अष्ग सब्सक्राया kники प्लाओंた कि अगे उन्जेम्जान आगी आगी तो सवा क्या होगा क्या होगा गोटा है कि अगर अगर आप इसे ऐसे लिख सकते हैं देखें फिप्टी मिंट और कॉअटर और सवा तीनो एक हैं तो हमें आप इसे लिख सकते हैं कॉअटर अब को अब को अब कि को अब आधार पास चुना है भाई आधि नो बज़े के पन्ना मिंट हो गई या सवा नो बज़े चुकिया है तो आप समझ में आ गया वह समझ में क्या होता है वाटर होता है आप इससे लिख सकते हैं दो तरीके से आप इससे लिख सकते हैं अब मान लीजे हमारी सुई जो है वो वन जो छोटे वाला एंड है हमारा वो वन और टू के बीच में है है ना और बड़े वाला एंड हमारा सिक्स पे है जी तो अगर कोई भी अगर हमारी बड़े वाले सुई सिक्स पे है तो कितनी मेंट हो जाएंगी तो आप इसे कैसे लिखेंगे थार्टी मिनट बास्ट वाई जब तक यह दूसरे पर पूरा नहीं जाता तब तक पहले वाला यह अगर काउंट होगा यानिकर वन ही होगा अगर यह चोटे वाला हैं यहां भी आ रहा इस पर तो भी वन कोई काउंट करेंगा ठीक है जब त तब तक हम डू को काउंट नहीं कर सकतेकं अबने को मिनाट प्लाट वाल्ड श्रहते हैं कि अक्रतों सुर्श क के चर Das श्रूवending के आखे सब्सक्राइब सब्सक्राइब कि अर्जी हाप का मतलब क्या होता है वन अपॉन टू तो शिक्स्टी अपॉन वन अपॉन टू इस गाल टू थार्टी मिनट कि यानिके आदा घंडा आदे नहीं टू क्या कहते हैं हाप तो इसे हम दूसरे तरिकसे से भी लिख सकते हैं हाप हाप पास्ट वन तो कोई भी समय है क्या सब्सक् pagar को है अगर वह ऐसे है जिसकी बड़े-्वादी सुनीक इस water तो आप से सब्नाल मतलब सब्सक्राइब कह इसем नहीं ₹ पास्ट हुआ है तो यह देड़ होगा अगर मान लीजे कोई कहता है मैं साथे तीन बज़े तो आप उसे कैसे लिख सकते हैं हाफ हाफ पास्ट त्री यह तो यह साथे तीन बज़े तीस मिनाट हो रही है अगर आपको कोई कहता है डाई यह कि डाई बज़्रे यह डाई के मतलब क्या होता है टू एंड़ हाफ थो यह दो बज़कर तीस मिनाट है तो आप कैसे रिखेंगे इसे लिखेंगे हाँ पास्ट तू तो कभी कभी कुछ जान नहीं पाते हैं कि भाई डाई क्या होता है है तो ऐसे लिखेंगे हाँ पास्ट तू या थार्टी मिनट पास्ट तू एक थार्टी मिनट पास्ट तू ऐसे भी लिख सकते हैं तो आप इसे ऐसे लिख सकते हैं तो आपको साधे तीन साधे चार साधे पांच साधे चेल साधे वारा डेड़ ढाई सवा यह समझ में आ गया हुगा उम्मीद है है अब बात करते हैं अगर यह सुई हमारी नायन पर चली जाए बहुए नायन के बीच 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 है ना तो नायन पर चली गी तो हम टाइम को कैसे बताएं अगर किसी ने कह दिया आपको बहुए कि पोने चार बज़ रही है अब इसे अंग्रीज इंग्रीज में लिख कर लिखाओ कि पोने चार बज़ रही है पोने पोने चार बज़ रहे हैं तो इस्ट्रेट देखो अगर हम पहले सीखी बात कर लेता है पोने पी थोड़ा रूप कर लेता है तो यहां पर क्या बज़रा तो यह जो हमारी चोंटे वाली सुनिया यह टूपर जाने वाली है यह पंद्रमेंट के बाद दो बज़ जाएंगे तो इसका मतलब क्या होता है पंतारीस मिनट नाइन पर नाइन पर तो हम कैसे लिख सकते हैं इस सब्सक्राइब को फॉर्टी फाइव मिनट पास्ट वाल यह नहीं के एक बज़ के पंतारीस मिनट हुआ है ना तो इस्टुर अब संभलत क्या होता है है टो यू ए और टी ए और टार कोटर कोटर टू तो इस बाइब दो आपको बताता तू माने बजने में होता है एना कोटर टू तू यालिके दो बजने में 15 मिंट हैं है क्या है दो बजने में 15 मिंट सेज हैं ठीक है तो आप इसे ऐसे लिख सकते हैं दो बजने में 15 मिंट सेज हैं या 45 मिंट हैं अब पर मिनें लिख रहें अ सो इसे प्हले वाला आवर निख है तो आपको उसके लिए पास्ता हैं अगर बजने वाला लिख रहें हां तो ऊसके लिए आप फू लगाएं तो इस दो परकार से आप इसे लिख सकते हैं अगर कुसीlara क्विज रहा शुन का मतलब होता है फोल इस अब खा मतलब होता है तो इस अब पूंद का मतलब होता है बारा भज़कर तो आप उसे सोच सकता है quarter two कि पंदरा मिंटें उतने बजने में जैसा आपने दो बजने में पंदरा मिट थी तो पौने दो और था यह समय यह पौने तीन हो रहे हैं तो इस प्रकार आप लिख सकते हैं अगर यह यहां ना होके यहां पर बड़े वाली तो फिर क्या हो जाएगा थार्टी फाइव होगा कि तो कितनी होगी एक बजकर तो अम इसा ऐसे भी लिख सकते हैं 35 कि मिनट पास्ट वाली यह हम इसे दूसरे तरीके से लिख सकते हैं कैसे लिख सकते हैं बड़े 35 का मतलब क्या होगा पास्ट में टूप पर होई है ना तो अगर आम ट्राटी में से पाइव गटा दर 25 बचेगा तो इस्ट आम लिख सकते हैं 25 मिनट तू यह दो बजने पर 25 मिनट है अगर हम टू का प्रियोग करेंगे तो वह सिख से आगे करेंगे जब आधे से अधिक चल जाएगा और जो शिख से इधर हैं तो आधे के लिए आम पास्ट का इप्रियोग करेंगे बज करका और जो इससे इधर चले जाएगा उसके कि हम सबी के लिए तू का प्रियोग कर सकते हैं मान लीजिए कि चार बजने वाले हैं यह अवर हैं और पर आने वाला है और जो भी हैंड है वह हमारा वह सही अलेविन पर है है ना तो इस्टुनेंट क्या सब हुआ है तो अगर देख अगर तो तीन बज़कर 55 है लेकिन हम क्या कर रहे हमें इस टू में लिखना बजने में लिखना यह चार बजने में पांच मिंट नहीं यहां से आधा तो आप लिख सकते हैं पाई कि मिनट तू फोर तो इस परकार आपको समय लिखना बताना अच्छी तरह आ गया हुगा है है ना उमीड है कि आप इससे देखे अच्छी तरह समय बताना सीख गए होगे अपनी जो लेंग्वेज है उसमें भी और जो इंग्रिस वाली है है ना मोर्डन है उसमें भी दोनों तरीके सा आपको टैम लिखना आ गया होगा अब इस्टुएंट बात करते हैं तो समय की बात कर रहे हैं हम तो समय में बात करता है हम एम और पी एम की एम और पी एम तो स्टुएंट एम और पी एम हम समझ लेता है इसे समझने के लिए हमें समझना होगा हम हमारे पास दो तरह की घडियां होती है कितने प्रकार की हमारे पास टू टाइप क्लोक होता है एक होती है टू एलो क्लोक जिसमें जो हम अमारे घर पे रहती है अधित्ता मोस्टली अमारे घर पर टू एलो क्लोक ही रहती है उसमें जो आवर हैंड होता है वो दो बार टू एल पे जाता है अग्यों के Benny सोनि आपकेौन ये कि या फिर आपको फिर mim वाली गडी तो यह घुर होती है उनwards होती आप या फिर या फिर मोबाल में वी जो समयाता है वह भी सबक्राइब रात के बारा बज़े बारा बज़े तक बजेगे फिर ऊसके बारा बज़े बारा की वाहिए था घ्ट 20 21 22 23 24 24 तक उसमें बजते हैं तो हमारे बस दो तरह की गडिया है एक ट्वैलों को अरे टाइम तो जो समय होता है हमें उसे ट्वैलों को रेल्वे टाइम में चेंज करना होता है और जो रेल्वे टाइम होता है नों से हम ट्वैलों को चेंज कर सकते हैं ऐसे भी आपको आपकी जो यूनिट है है आने वाली उसमें पो काम आएगी वह समझेना है ना तो तो कि स्ट दधेंट यह और रात के 12 बज़ंगे को कहते हैं मिड़नाइट मेड़नाइट रात के बारा बजी को हम कहते हैं मेड़नाइट या पीरा मेड़नाइट 24 भी बजते हैं तो जब भी 24 होता है उस समय एक दम जो सारी सेकिंड है सेकिंड भी जीरो हो जाएंगी आपकी मिनट भी जीरो हो जाएंगी एक सेकिंड के लिए सब कुछ जीरो हो जाएगा फिर नया सुरू होगा एक से कि जो हमारा मिड़नाइट होती है आदी रात तो उसे एम ए पीएम में काउंट नहीं करते यानिकρεί अधी रात के लिए अम एम पीम नहीं लिखते ही उसके लिए मिड नाइट का यह परियोग करें जो आदी रात का समय होता है ठीक है सबसे पहले बात कोई कहना कि लिए प्रदेर्व मैं लिखते तो आपको ना यृम लिखना ना पीम लिखना आप कह सकते हैं काउंट नहीं होता है यह मिड़नाइट में आता है ठीक है तो इसी परकार अगर दो फैर के बारा मज़ रही है तो यह भी एम या पी एम में नहीं आएगा तो यह इसके लिए नून लिखते हैं तो जो यह रात के बारा वज़े से दिन के बारा वज़े तक तक समय है इसे हम लिखते हैं जी एम क्या लिखता है एम एम के फुल फॉर्म होती है एंटी मेरी डियम एंटी मेरी डियम यह फुल फॉर्म भी आपको याद रफनी चाहिए तो रात के बारा वज़े से दिन के बारा वज़े तक का जो भी समय होगा वह कहलाएगा क्या कहलाएगा एंटी मेरी डियम और दिन के बारा वज़े से और रात के बारा वज़े तक कर जो समय होगा वह कहलाएगा पीम क्या कहलाएगा पीम पोस्ट मेरी डियम म 17 है ठीजी जैसे तो रात के बारवजी से से द्वरवजी को समय क्या कराता है एं्टी मेरीडियन और दिन के बार वजी से रात के बार वजी तक को समय क्या कराता है पोस्ट मै unlimited यानी कि अगर आपने उंझी के समझा देख्ए हो कभी जो दूर दर्सल पर आता है तो इसिंद का उता है पूर्वाहन का मतलब होता है पूर्वान, पूर का मतलब पहले, यानिके दो पहले से पहले का समय, रात के बारा बज़े से दिन के बारा बज़े तक का समय, पूर्वान कहलाता है, और जो बाद का समय होता है, दिन के बारा बज़े से, रात के बारा बज़े तक का समय होता है, तो वो क्या कहलाता है, वो क प्राहन बूलते हैं इध्यान दे मीड़नाइट 12 लोग और नून 12 लोग कभी एम पीम में नहीं लिखे जाते हैं इनके आगे एम प्यम नहीं होता तो कभी कभी कोश्चन आते हैं कि भरी कोश्चन में आता है राइट दा एम एंड पी एम तो कुछ आपको कुछ वर्ट्स बत अगर कि मिद्ड़नेट आधी रात के बाद गस्मानाएज एक दो तीन चार है आप जानता है रात के बारबचे दीन के बज़े तक एम होगा तो इसके आगे एम होगा ना है अगर कहता है किम ओर ने इंदा मोरी मोर्नेंग जाब यह का उसका उसके लिए आप अम कर सकते हैं कहीं भी कहता है आई टेक ब्रेक फास्ट जहां भी ब्रेक फास्ट में ले लिया तो उसके ब्रेक फास्ट कभी से तो जो भी मोशन ली अधिकतर हम लोग सुभे कोई ओपीस जाते हैं और स्वेको स्कूल जाते हैं तो उनके लिए उम परियोग करेंगे अगर ऑफ से पहले का समारा तो उसके लिए माप करेंगे अगर अगर नूर मने दोफैर दोफैर के बाद कर समय क्या होता है दोफैर के बाद कर समय पी एम होता है तो जहां कहीं भी आप्टरनूर कहां गाली प्यम लिखेंगे अधिक जी तो उसके लिए पिम लिखेंगे अगर कहीं पर आरा इवनिंग इवनिंग यानिके इवनिंग सांको ही होगी है ना तो उसके लिए पिम करेंगे कहीं हारा आई टेट डिनर डिनर का मतलब होता है रात का खाना तो रात का खाना मुस्टली एट नाइन टेल इस टेम लिया जाता है तो उसके लिए पिम का परियोग करेंगे है या आपको कह रहा है बिपोर मीड़नाइट बिपोर माने पहले आधी राज से पहले का समय तो उसके लिए भी आप पिम का प्रियोग कर सकते हैं तो यह कुछ महर्ण स्थय से जिस पर आप देखकर एकदम पर जान लेंगे कि आप एम आएगा या पिम आएगा खिक है तो इस तरह आप एम और पिम लिख सकते हैं कि яться कि हम रेलवे टाइम को टोलोग देका है किसी चूंज करें और टोलोग को कंदम में केसे चैंज करें में अब यह सब्सक्राइस इस्टूर्बैके अगर किसी को पक्तिया थे समय के आगे म और पीम लिखा हुआ है या थो यह लिको या प्यािधिवा लिए यह पोस्ट मेरिडियल नित तो समझदीजें टू आलो ट्लोक है यह समझ कून सा लिता है टू आलो ट्लोक जिसका ड़िए अब हमें से जैंज करना चाहिमें से हमें से रेज़य समझ चेल करना रेज़य टाइम में चेंज करना तो वह समझ जो लिखा होगा नेको जो हमारे में में हमेसा टू डीजिट में है जो होती है में अमारी टू डीजिट में होती है और जो और होता है में गुछ तो कि यह संदे यह आवार है तो इसकी प्लेस को ऐसे तैंप नहीं है तो तैंप लिए जीरो लगा दें झी आप जो बीच में इसके जो पॉइंट है इन्हें दोनों को आठा देंगे और जो ट्वन्टी है इसे बिल्कुल ऐसे लिख देंगे ठीक है ना और फिर यहां लिख देंगे आवर्स हो यू और एस आवर्स ठीक है तो अगर दिन के बारा बज़े 59 तक कर समय है तो आप उसे लिख सकते हैं रात के 12 बज़े से अगर दिन के बारा बज़े तक कर समय है तो आप उसे डायेट एसे लिख सकते हैं तो आम इसे उसे बिल्कुल ऐसे चेंज कर रहे हैं सब्सक्राइब बात आपको यह बिल्कुल साधरन है लेकिन अब यह भी वहला है अब इसमें भी फाइव आवर है तो नहीं तरह जिरू लगा दी इसकी अब इसकी भी दो अटा दिये पोइंट और ऐसे लिख दिया तो अ यह पियंगे नहीं यह बज लेनिए अगलात हो गई यह सबह के बज गेगी निशुबह के 5-30 हो गए क्योंकि 24 आवर में अगर पीयम में है तो फाइव बजने के नहीं है ना बहुत तो सन होगा है पूरी चोबिस गंट मैं तो जो पांच बजेंगे में अगर रेल वे करना के नहीं हो सकते हैं तो हम किसी भी अगर किसी भी पीम को किसी भी जो लोग लोग है और वो पीम है अगर हम उसक रेमेशन में चीन करें तो हम उसमें ट्वेल एड करेंगे ट्वेल आवर तो हम इसमें ट्वेल आवर करतेंगे तो यह सतरा बज गए सतरा बजते हैं साम के साम का समय था पांच तीस पीम का तो यह साम को जो बजेंगे सतरा बजेंगे तो इस परकार आप किसी भी अगर पीम है और आपको लोग में लेलवेट समय में चेंज करना तो आप उसमें बारा गुंटे एड कर दीजिए जोड लीजिए अगर आपको 12 जैसा आपके यही है महां लीजे 21 बजगर कहीं लिख रहा है किस बजगर 30 मिनट लिख रहा है यहना आपको एम में चेंज करना आपको एम में चेंज करना जी यह तो आप क्या करेंके स्यसर्ट्वाइल माइनस कर दीजें है कि 12 माइनस कर दीजें है तो आप इसे लिख सकते हैं नाइन दो पॉइंट लगाओ यह लिख को और इसका पीम लिख दो गए तो यह तो अगर रेलवेज समय में पीम है पीम का समय यहनि के सामगा समय उसे आपको करतें तो यह यह अगर र housing को समय है आपको से आवर में चेंज करना रेले समय चेंज करना तो साथ उसमें ट्वैल एड़ करते हैं ठीक है तो इस परकार आपको रेले समय और टाइम और यह उमेदर सब्सक्राइब में आ गया होगा अगर आप इस वीडियो को चीप परकार देखते हैं तो आप एक्सरसाइज फिप्टीन और जी सिक्स्टीन सेवन्टीन तो इससे होने की नहीं लेकिन एट्टीन में भी आपको यह आपके लिए हैल्प फूल होगी और क्यों अगर आपको यह अच्छी लगी तो इसे लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ओके स्टूटेंट थैंक यूँ